चाहे राजनीति हो या लोकतंत्र हो, युवाओं की भागीदारी एक अहम भूमिका निभाती है। आज हम srikaranpur विधानसभा में हैं। यहाँ के कुछ युवा वर्ग से बात करेंगे और जानेंगे कि आने वाले चुनावों को लेकर क्या है उनकी राय। हमारे साथ मौजूद हैं कुछ यूथ और कुछ ऐसे जो पहली बार वोट करने जाएंगे। आपसे मैं जानना चाहूंगा, अगर आप पहली बार वोट करने जा रहे हैं?
यस सर।
तो क्या सोचते हैं कि पहली बार वोट करने जाएंगे, किस तरह की फीलिंग है?
फीलिंग तो कुछ स्केर्ड सी है क्योंकि पहली बार वोट देने वाले हैं, पर हमारे मन में कई सुझाव भी हैं अभी आने वाली सरकार कैसी होनी चाहिए, हमारे मन के जो भाव हैं वो आगे वो हमारे आने वाले फ्यूचर पे क्या प्रभाव डालेंगे। और हम यही चाहते हैं कि हम वोट दे रहे हैं पर उसका जो नतीजा है वो अच्छा ही निकले।
आ, बहुत बार सुनने में आता है कि पेपर लीक जैसी घटनाएं हो जाती हैं या युवाओं को नौकरी नहीं मिल पाती है। क्या सोचते हैं कि जो आने वाली सरकार है क्या काम करे ऐसा?
आजकल हम जानते हैं कि बच्चे इतनी तैयारी करते हैं, सालों दो साल तक तैयारी करते रहते हैं कमरे में बंद रहकर कि हाँ हम ये एग्ज़ाम देने वाले हैं, परंतु एंड पे क्या होता है कि हमें एग्ज़ाम देने के बाद पता लगता है कि ये पेपर तो लीक हो चुका है। पर ये बहुत ज़्यादा उन स्टूडेंट पे बहुत ज़्यादा गहरा प्रभाव डालता है कि उन पे क्या बीतती है। ये जो ऐसे एकदम से जो अचानक पेपर लीक हो जाते हैं तो सरकार को इस पर थोड़ा ध्यान देना चाहिए।
ठीक है, आ, आप भी पहली बार वोट डालने जा रही हैं?
यस।
क्या, क्या कहना चाहेंगी, कैसा लग रहा है?
मेरा मैं पहली बार वोट डालने जा रही हूँ। मेरे मन में कुछ डर भी है और कुछ अच्छे सुझाव भी है। मैं ये चाहती हूँ कि मेरा जो पहला वोट है ना वो वोट ख़राब ना जाए। सरकार इस वोट का सही उपयोग करे ताकि आने वाले समय में जब हम पढ़ लिख जाएं तो हमें हमारा जो वोट दिया ना उसका सही फ़ायदा मिल जाए।
अच्छा, आप ये बताओ कौन से गांव से आते हो आप?
बयालीस एफ।
तो क्या आपके गांव में माहौल है ऐसा कि बच्चियों को पढ़ाने के लिए, या आज भी जो माँ बाप है वो कतराते हैं बच्चियों को शहर भेजने के लिए?
हाँ जी है।
तो महिला बच्चियों के साथ, महिलाओं के साथ जैसे बहुत बार सुनने में आता है छेड़छाड़ की घटनाएं होती हैं, दुर्व्यवहार होता है, उसको लेके आप क्या सोचते हो कि आने वाली सरकार है वो क्या करे ऐसा?
ऐसा है कि सरकार को सभी के ऊपर ध्यान देना चाहिए। क्यों? क्योंकि स- गा- कुछ गांव शहर से इतने दूर होते हैं कि बच्चियां वहाँ तक पहुंच नहीं पाती है, तो वहाँ पर शिक्षा को पहुंचाया जाए, स्कूलों को खोला जाए, हो सके तो कॉलेज भी खोले जाएं ताकि आसान हो जाए आना जाना।
ठीक है, आ, आप पहली बार वोट डालेंगी?
हाँ जी सर।
आप क्या सोचती हैं कैसी होनी चाहिए सरकार?
सरकार अच्छी होनी चाहिए, सबका ध्यान रखना चाहिए और जो वोट डाल रहा है उस पर अच्छी सरकार आनी चाहिए।
ठीक है, नौकरियों को लेके क्या कहना चाहते हैं?
जो युवा पढ़ रहे हैं उनको नौकरी ही मिलनी चाहिए क्योंकि जो पढ़ रहा है वो बहुत किताबों पे सब पे स्टडी करता है और काम मजदूरी भी करता है पढ़ने के लिए और नौकरी के लिए।
ठीक है, आ, कुछ आ, लड़के भी हमारे साथ मौजूद हैं, आपसे जानना चाहूंगा, पहली बार वोट डालने जा रहे हैं?
हाँ जी सर।
कौन, क्या नाम आपका और कौन से गांव से आते हैं आप?
मेरा नाम अरपिंदर सिंह है, मैं चौबीस सौ भुट्टी वाला का रहने वाला हूँ।
हाँ, कैसा फील हो रहा है कि पहली बार वोट डालने जाएंगे, आपके वोट से सरकार का निर्माण होगा, कैसा लग रहा है?
सर हम चाहते हैं भी सरकार अच्छी बने जो जनता के हित में काम करे।
हाँ।
इसके लिए सर कह रहे हैं अभी जो सरकार आएगी वो स्कूलों में सर जैसे लाइब्रेरी वगैरह वो बनाए और सर जो नौकरियाँ हैं सर उन पे थोड़ा सा काम करे। जैसे वो पेपर हो जाते हैं सर वो बाद में लीक हो जाते हैं और ऐसे आ रहे हैं सर उसमें सर गवर्नमेंट जैसे वही कर्मचारी होते हैं सर उन पर थोड़ा सा और भ्रष्टाचार है सर उसका वो सरकार करे।
हाँ, हाँ। हम्म, हम्म, हाँ, हाँ। ठीक है। आ, नौकरियों को लेके, भ्रष्टाचार को लेके क्या कोई और भी ऐसे मुद्दे हैं, चाहे सड़कों को लेके हो या कुछ और बिजली पानी को लेके, जो आप सोचते हैं कि आने वाली सरकार है वो बेहतर करे?
जैसे कि सर हमारे गांव में ही वैसे अभी सड़कों का तो विकास हुआ है, क्योंकि अब इलेक्शन होने थे तो अंतिम वर्ष में काफ़ी विकास हुआ वैसे तो। ते पर सर हमारे सर मुद्दा एक गांव में खास करके ये बना हुआ है कि नशे का सर, क्योंकि सर जो नशा है ना कि सर वो काफ़ी बढ़ रहा है सर, ये एक दो सालों में काफ़ी ज़्यादा हो गया है यहाँ पर, है ना। तो सर ये जैसे कि शिक्षा है सर, शिक्षा हमारे सर अभी इतना गांव में विकास नहीं हुआ, हम अब बिल्कुल कहें तो, है ना, स्पष्ट तौर पर। तो सर हम चाहते हैं कि गांव में सर लाइब्रेरी वगैरह की, जैसे सर भाई ने अभी बात की है ना कि सर लाइब्रेरी का जैसे मुद्दा होना चाहिए। तो सर हमारे सर पाँच वर्ष पहले इलेक्शन से पहले ये बात छिड़ी थी कि गांव में सर लाइब्रेरी का भी मुद्दा रखेंगे और सर वो जिम वगैरह का भी होगा। तो सर पाँच साल पूरे हो गए पर वो सर अभी तक हमारे गांव में वो विकास नहीं हुआ, है ना। तो हम सर इस बार चाहते हैं कि जैसे कि हमारी सर नई नई वोट बनी है, है ना, तो सर हम चाहते हैं कि जैसे कि हम हमारा मुद्दा था कि सर इलेक्शन से पहले हमारे गांव में अगर लाइब्रेरी बन जाए तो हम सर उसके साथ हैं जो हमारे सर गांव में शिक्षा का बढ़ावा देगा।
सर एक बात और है सर, लड़कों के लिए सर सरकार कोई काम नहीं कर रही है सर, जो भी काम कर रही है लड़कियों के लिए सर, मोबाइल स्कूटरी वगैरह छात्रवृत्ति है।
हाँ, हाँ। हम्म।
अब सर हम छात्रवृत्ति पर मतलब भरने जाते हैं तो सर कभी कह रहे हैं वो ये अ, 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 मतलब आपके आय प्रमाण पत्र नहीं है, ये नहीं है। अब छात्रवृत्ति भरवा रहे हैं तो तारीख निकल जाती है, दा फार्म ही नहीं पूरे होते सर, ये करवाओ वो करवाओ। और अ, जैसे सर लड़कों के लिए कोई स्कीम होनी चाहिए, जैसे सर महिलाओं को तो सर फ़ोन दे दिया, स्कूटरी दे रहे हैं, छात्रवृत्ति दे रहे हैं लड़कियों को, लड़कों के लिए सर कुछ भी नहीं चलाते।
ठीक है। ठीक है। आ, कुछ और बच्चियां भी खड़ी हैं, आपसे जानना चाहूंगा क्या सोचती हैं आप, क्या लड़कियों के लिए स्कीमें आती हैं, खूब पढ़ाई के लिए मौके मिलते हैं, क्या कहेंगे आप?
सर ये बहुत अच्छी है कि सारी स्कीमें आती है। सर हम भी ये सोचते हैं कि अभी हमारे कॉलेज के लिए भी कुछ हो, कि हमारे कॉलेज में बिल्डिंग नहीं है तो ये भी बने और हम वोट डालेंगे पहली बार तो हमारा वोट ख़राब ना जाए, तो इसमें कुछ विकास हो, हमारे कॉलेज में विकास हो।
ठीक है। आ, ये बच्ची कुछ कहना चाह रही है, आप बताओ क्या कहना चाह रहे हो?
हमारे कॉलेज में टीचर भी पूरे आने चाहिए और जैसे पॉलिटिकल साइंस है उसके टीचर नहीं है और पंजाबी लिटरेचर के भी टीचर अभी आ नहीं रहे हैं।
हाँ।
सभी के टीचर आने चाहिए और बिल्डिंग बननी चाहिए, पानी की सुविधा पूरी होनी चाहिए। और जैसे हमारे गांव में ना स्कूल बहुत छोटा प्राइमरी स्कूल है, उसमें बिल्डिंग नहीं है, वो बिल्डिंग बननी चाहिए। बच्चे जाते हैं दूर जाते हैं, ब, बच्चों के लिए सब सुविधा होनी चाहिए। हमारे गांव में कोई भी सुविधा ऐसी नहीं है।
ठीक है। आ, ये थे srikaranpur विधानसभा के कुछ युवा। इन्होंने बताया कि लड़कियों को पढ़ाई के लिए एक अच्छा वातावरण मिले, गांव ढाणियों तक शिक्षा पहुंचे। वहीं लड़कों का ये कहना है कि सरकार लड़कियों के लिए तो काफ़ी अच्छी योजनाएं चला देती है, लड़कों को भी उन योजनाओं में प्रतिनिधित्व मिलना चाहिए। अब देखना होगा कि आने वाली 25 नवंबर को मतदान के दिन और 3 दिसंबर को मतदान के बाद, मतगणना के बाद क्या नेतृत्व यही रहता है या नया आता है और युवा वर्ग के लिए क्या कुछ होने वाला है। कुलदीप गोयल, NDTV, Sriganganagar.